संगीता चोधरी व्लॉग फ्रेंड्स आज है संडे और अगर आप देखो तो मैं इस टेम छत पर हूँ बहुत ही धूप स्टार्ट हो गई है यहां पर अभी आई थिंक 8.30 के राउंडरी टाइम हुआ है लेकिन धूप बहुत जादा हो गई है तेज सो आज सोचा कि चलो एक व्लॉग बना दिया जाए संडे को फिर से कल वाला व्लॉग अगर आपने मेरा नहीं देखा तो प्लीज आप जाईए और मेरे व्लॉग को प्लीज वोच करें आप देख सकते हैं कई बार यहां पर धूप आ रही है कभी हलकी हलकी सी चाओ भी हो जात है चत पर यह 10-15 दिन पहले ही रख दिया था हमने क्योंकि अब कुलर की जुरूरत नहीं है सिर्फ अगर गर्मी पड़ती है तो एसी से काम चल रहा है कुलर यहां नहीं चला सकते इस टाइम मोसम ठीक नहीं है कुलर चलाने का मोसम नहीं रहा चत पर मेरा आने का मेन मोटीव था अपने प्लांट्स लगाए हुए है उनको पानी देना था क्योंकि कल इवनिंग में भी मैंने पानी नहीं दिया पोदो को तो अब सोचा था कि चलो इस टाइम दे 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 न पानी तो ड़ता हो गया है सूरज निकलने से पहले इनको पानी दे देना चाहिए बट पानी देने में फ़टा लेट हो गया आज फिर से मुझे संडे था, तो संडे को थोड़ा सा लेटी उठे भी है, सारा हमारा जो outsider टाइम एक शेडूल था, वह रोगा है तो पहले दे देते हैं पोधो को पानी, अगर आप देखो तो यह सारे प्लांट्स मैंने लगा हुए हैं, harder लगाए हुए, मुझे प्लांट्स लगाना बहुत पसंद है तो मैंने प्लाट्स पे भी अपनी वीडियो बनानी है देखिए तुलसी का प्लाट है ये कितना हरा भरा हो चुक है इस टाइम ये मैंने बैंगन का पोधा लगाया हुआ है ये भी एक तुलसी का पोधा मैंने लगाया हुआ है इसमें गुलाब का पोधा भी लगा हुए देखिए ये पोधा मैंने आज से वन मंथ पहले लगाया था अगर आप देखो तो सिर्फ एक गंबले में पोधा लगा हुए आप देखोगे तो इसमें बैंगन भी आने लग गई है छोटे छोटे तीन-चार दिन पहले ही मैंने देखे हैं कि इस पर बैंगन आने वाले हैं देखी एक और बैंगन आने वाला है आपर चोटे चोटे बेंगन है तो आप भी घर पर अपने ऐसे पोधे लगा सकते हैं आप सबजीया अपने गमलों में भी उगा सकते हैं जरूरी नहीं है कि आप बाहर से सबजीयां खरीदो अगर आपके पास चट पर स्पेस है तो आप वहाँ पर गमले रखकर इन सबजीयों को उगा सकते हो और यह हमारे सेहत के लिए भी अच्छी रहती हैं क्योंकि इन में हम किसी तरह की कोई कैमिकल्स यूज नहीं करते यह हमारी जो सिंपल हमारी जो मीटी एस में थोड़ा खाद डालते हैं गोबर वगएर डालते हैं और उनी में यह पोधा लगाया हुआ देखे आप खुद देख सकते हो यह पोधा कितना अच्छा चल रहा है पोध से प्लांट्स मैंने अपने चट पर गमलों में लगाये हुए हैं सो यह था अज मेरा छोटा सा व्लोग आपको यह दिखाना था कि जरूरी नहीं है कि हर चीज आपकी बहर से ही लेकर आई जाए आप घर पर भी अपने सबजियां उगा सकते हो जैसे कि मैंने बैंगन के पोधे लगा रखे हैं मिर्च लगा रखे हैं बहुत सारी वेजिटेबल्स मैंने अपने घर के चट पर ही लगाई हुई हैं तो आप भी ऐसे मार्किट से गमले लाकर उनमें सिंपल सी मिटी डाल कर थोड़ा सा खाट डाल कर इन सबजियों के पोधों को उगा सकते हो और घर पर ही आप सबजियां होगा कर उनको यूज करें वो हमारी हैल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होते हैं तो आई थिंक आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो ऐसे ही आप वीडियो को देखते रहें लाइक करते रहें और शेयर करते रहें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक यू